प्यारे बच्चों नमस्कार और एक बार आपका पुनः स्वागत है। आज की हमारी जो कक्षा का टॉपिक रहेगा वह रहेगा अमेरिका का संविधान। अमेरिका के संविधान के संदर्भ में हम अमेरिकी संविधान के परिचय, अमेरिकी संविधान के निर्माण के उद्देश्य और अमेरिकी संविधान की विशेषताओं का अध्ययन करेंगे। आइए प्रारंभ करते हैं अपने आज के वीडियो को। तो जो अमेरिकी संविधान है वो वर्ष सत्रह सौ उन्नबे में बनकर निर्मित हुआ था और 30 अप्रैल सत्रह सौ उन्नबे को अमेरिका का संविधान बनकर तैयार हुआ था। अमेरिकी संविधान पहला लिखित संविधान था और उससे पूर्व यूरोप में या संपूर्ण विश्व में कोई भी लिखित संविधान हमको देखने को नहीं मिलता है। उससे पूर्व ब्रिटेन का संविधान अस्तित्व में अवश्य था, पर आप जानते हैं कि ब्रिटेन का संविधान क्या है, अलिखित संविधान है, जबकि अमेरिकी संविधान लिखित संविधान है। अब अमेरिकी संविधान के संदर्भ में जेम्स बैक का एक कथन है, वास्तव में यह शासन की नैतिक विजय है। यह राज्य का समुचित कार्यक्षेत्र राज्य को समर्पित करता है, जबकि जनता के नैतिक अधिकारों को सुरक्षित कर ईश्वर के विषय ईश्वर के पास ही रहने देता है। एक बहुत ही अच्छी बात कही है कि ईश्वर के विषय ईश्वर के पास ही रहने देता है, यानी कि जिन विषयों पर, जिनको हम ईश्वरीय कानून कहते हैं, उन पर अमेरिकी संविधान छेड़छाड़ नहीं करता है, ऐसा जेम्स बैक का कहना है। तो लॉर्ड ब्राइस, ब्राइस जो कि फ्रांसीसी विचारक हैं, सॉरी फ्रांसीसी विचारक टॉकवेल अमेरिका संविधान के संदर्भ में कहते हैं कि अमेरिकी संविधान एक आदर्श प्रजातांत्रिक व्यवस्था है। क्या? आदर्श प्रजातांत्रिक व्यवस्था टॉकवेल ने किसको? अमेरिकी संविधान को माना है। और अंग्रेज विद्वान या ब्रिटिश विद्वान लॉर्ड ब्राइस का मानना है कि अमेरिकी संविधान विश्व के अन्य लिखित संविधानों से उत्तम है, क्योंकि ये देश की परिस्थितियों के अनुसार बदला जा सकता है या बदला जाता है। तो ये कुछ कथन है, कभी पूछ लिए जाते हैं एक एक नंबर में, और संभावनाएँ हैं कि आपके अगर परीक्षाएँ होती हैं तो एक एक ऑप्शनल नंबर के हो सकती है, तो उसके लिए आप इसको ध्यान में रखिएगा।
अब हम बात करते हैं अमेरिकी संविधान के निर्माण के उद्देश्य। किसी भी देश का जब संविधान निर्माण किया जाता है तो उसके कुछ उद्देश्य होते हैं। अमेरिकी संविधान के निर्माण के भी कुछ उद्देश्य हैं। जो पहला और सर्वप्रथम उद्देश्य देश की शासन व्यवस्था को एक कुशल और अच्छे तरीके से चलाया जा सके, उसे ही कुशल शासन तंत्र कहा जाता है। और इसी कुशल शासन तंत्र की स्थापना के लिए अमेरिकी संविधान की स्थापना की गई है और किसी भी देश के संविधान की स्थापना की जाती है। दूसरा जो उद्देश्य है वो है शासन के प्रत्येक अंग को एक दूसरे से स्वतंत्र करना। शासन के तीन अंग होते हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। तो इन तीनों अंगों को एक दूसरे से पृथक यानी कि एक दूसरे के दबाव में ये काम न करें, इस व्यवस्था को हम अमेरिकी संविधान के दूसरे उद्देश्य के रूप में समझ सकते हैं और इसके लिए शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत को अपनाया गया है। शक्ति पृथक्करण का अर्थ होता है कि कोई भी शासन का अंग दूसरे अंग को अपने दबाव में न ले सके और प्रत्येक शासन का अंग क्या हो, स्वतंत्र हो, दूसरे के नियंत्रण में ना रहे, इसी को शक्ति पृथक्करण कहते हैं। तो शासन के अमेरिकी संविधान का निर्माण का दूसरा उद्देश्य है शासन के प्रत्येक अंग को एक दूसरे से स्वतंत्र करना। उसके पश्चात अमेरिकी संविधान की जो तीसरा उद्देश्य है वह है सरकार को जनता पर निर्भर करना, यानी कि जनता के लिए ही किसी भी देश का संविधान बनाया जाता है ताकि उस जनता को किसी भी प्रकार की परेशानियों का सामना न करना पड़े। भले ही कानून का निर्माण जनता के लिए किया जाता है, पर जनता के हित के लिए ही कानूनों का निर्माण किया जाता है। तो अमेरिकी संविधान व्यवस्था की गई है कि प्रशासन के सब महत्वपूर्ण पदाधिकारी जनता द्वारा निर्वाचित किए जाएँ। आप देखते हैं कि अमेरिकी राष्ट्रपति जनता द्वारा निर्मित होता है और अमेरिकी राष्ट्रपति अन्य पदों पर क्या है, अपने माध्यम से अन्य व्यक्तियों को नियुक्त करता है। तो क्योंकि अमेरिकी राष्ट्रपति जनता द्वारा निर्मित है तो यह माना जाता है कि उसको जनता ने अन्य व्यक्तियों को चुनने के लिए क्या है, शक्ति प्रदान कर दी है। तो इस माध्यम से इनडायरेक्टली जनता द्वारा ही अन्य पद चुने माने जा सकते हैं। तो ये क्या है? तीसरा उद्देश्य है। उसके पश्चात अमेरिकी संविधान के निर्माण का जो चौथा उद्देश्य है वह है, वह भी कहीं ना कहीं जो तीस दूसरा उद्देश्य था शक्ति पृथक्करण उसके समान ही है, किंतु इसकी भावना अलग है। भावना क्या अलग है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता को स्थापित करना। चौथा जो उद्देश्य है वो क्या है? व्यक्ति की स्वतंत्रता को स्थापित करना, और उस स्वतंत्रता को ही स्थापित करने के लिए शक्ति पृथक्करण के माध्यम से व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका को पृथक कर दिया गया है, जिससे कि कोई भी अंग दूसरे अंग को क्या है, अतिक्रमण न कर सके और जिससे व्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन न हो। इसके अतिरिक्त व्यक्ति के कुछ अधिकारों को संविधान द्वारा सुरक्षित कर दिया गया है। आपने भारतीय संविधान के संदर्भ में भाग तीन अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की व्यवस्था की गई है। तो इसी प्रकार अमेरिकी संविधान में भी मौलिक एक न्यायालय की भी स्थापना की गई है, जिसके माध्यम से अगर किसी व्यक्ति के अधिकारों का हनन होता है तो वो न्यायालय की शरण में जा सकता है। तो हमने अमेरिकी संविधान के निर्माण के चार उद्देश्यों को जाना। अब हम बात करेंगे अमेरिकी संविधान की विशेषताओं की। तो आप इसको पाउज करके, जो इसमें लिखा हुआ है उसको पाउज करके आराम से पढ़ लेना, मैं हर बिंदु को समझा पर आपको दूँगा। तो अमेरिकी संविधान की जो पहली विशेषता है, पहली विशेषता देखने से पहले हम दो कथनों पे अब नज़र डाल लेते हैं। एक है फ्रांस फ्रा, फ्रांस के टॉकविले का कथन है, जो कहते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान एक आदर्श प्रजातंत्रात्मक राज्य की स्थापना करता है। यह संविधान सरल और संक्षिप्त है तथा इसमें आवश्यक स्पष्टता और निश्चितता भी है। दूसरा कथन ग्लैडस्टोन का है, जो कहते हैं कि अमेरिकी संविधान मानव जाति की आवश्यकता तथा मस्तिष्क से उत्पन्न किसी निश्चित समय की सर्वाधिक आश्चर्यपूर्ण कृति है। संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान की अब हम जो विशेषताएँ हैं उस पर नजर डालते हैं। पहला है निर्मित व लिखित संविधान। निर्मित का अर्थ है कि अमेरिकी संविधान को निर्माण किया गया है, एक संविधान सभा द्वारा उसका क्या है, निर्माण किया गया है और सत्रह सौ सतासी में से इसका निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ और 30 अप्रैल सत्रह सौ नवासी को इसका जो निर्माण है पूर्ण हुआ। तो लगभग दो ढाई वर्ष क्या है अमेरिकी संविधान को बनाने में लग। संविधान की प्रति दो तो आपको मिल सकती है। लिखित रूप में अमेरिका का संविधान है। भारतीय संविधान की भी एक लिखित संविधान है, तो वैसे ही अमेरिका का संविधान भी एक लिखित संविधान है। तो लिखित संविधान और निर्मित संविधान इसमें अंतर है, आप इसे समझ गए होंगे। दूसरी विशेषता है गणतंत्र की स्थापना। गणतंत्र किसे कहते हैं ये समझ लीजिए, स्थापना आप सब स्वतः ही समझ जाएंगे। गणतंत्र का अर्थ होता है जिस राष्ट्र का सर्वोच्च शासक क्या हो, निर्वाचित हो, उस राष्ट्र को गणतंत्र कहते हैं। तो गणतंत्र की स्थापना का अर्थ है कि संयुक्त राज्य का, अमेरिका का जो सर्वोच्च शासक हो, जो राष्ट्रपति है, वो क्या है, निर्वाचित है, जनता द्वारा उसका निर्वाचन किया जाता है और वो ऐसा नहीं होता है कि वो मनोनीत हो, मनोनीत हो या वंशानुगत हो, ऐसा हो तो उसे हम गणतंत्र नहीं कहेंगे। जैसे कि ब्रिटेन का जो सर्वोच्च शासक है, राजा, वो क्या होता है, वंशानुगत होता है, तो इसलिए उसे हम गणतंत्र नहीं कहते, राजतंत्र कहते हैं। तो आपने समझा, दूसरा अमेरिका के संविधान की विशेषता है गणतंत्र की स्थापना और वहाँ के राष्ट्रपति को जनता द्वारा चुना जाता है। तो जो इसमें लिखा हुआ है आप पॉज करके उसे पढ़ सकते हैं। मैं भावनाओं को आपको समझा रहा हूँ और प्रत्येक बिंदु को बारीकी से समझाने का प्रयत्न कर रहा हूँ। पहले हमने समझा गणतंत्र किसे कहते हैं, अब हम समझेंगे अध्यक्षात्मक गणतंत्र। एक होता है अध्यक्षात्मक, एक होता है संसदात्मक। संसदात्मक शासन व्यवस्था क्या होती है? जहां संसद के माध्यम से क्या है, शासन का संचालन किया जाता है। और अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था कहाँ होती है? जहां किसी अध्यक्ष यानी कि जो राष्ट्रपति होता है उसके माध्यम से शासन किया जाता है। अब अंतर आता है अध्यक्षात्मक और संसदात्मक शासन व्यवस्था में। तो जो संसदात्मक शासन व्यवस्था होती है, जैसे कि भारत में है, इसमें दो कार्यपालिका प्रधान होते हैं, एक नाम मात्र का और एक वास्तविक प्रधान। तो जैसे भारत में है, जो राष्ट्रपति है वो नाम मात्र का प्रधान है, कोई भी शक्तियां उसके पास, उसके नाम से समस्त कार्य होते हैं, पर उसकी समस्त शक्तियों का प्रयोग प्रधानमंत्री करता है।
जबकि जो अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था होती है उसमें केवल और केवल राष्ट्रपति ही क्या है, समस्त शक्तियों का प्रयोग करते हैं, क्योंकि संसद नहीं होती और इस प्रकार प्रधानमंत्री नामक पद नहीं होता और वास्तविक और नाम मात्र के प्रधान की बात ही नहीं होती। तो जो अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था है वो अमेरिका की एक महत्वपूर्ण विशेषता है, जिसमें कि राष्ट्रपति ही समस्त शक्तियों का प्रयोग करता है, जबकि भारत या अन्य जो संसदात्मक गणतंत्र हैं वहाँ राष्ट्रपति समस्त शक्तियों का प्रयोग न करके प्रधानमंत्री उन शक्तियों का प्रयोग करते हैं। तो अब आप इसमें क्या है इसको पढ़ सकते हैं। उसके पश्चात चौथी विशेषता है अमेरिकी संविधान की, वो है कठोर संविधान। अब कठोर और लचीले को मैं समझा देता हूं, आप अमेरिकी संविधान को समझ जाएंगे कठोर क्या हुआ। कठोर संविधान वह संविधान होता है जिसमें परिवर्तन करना कठिन होता है या जिसमें परिवर्तन की जो व्यवस्था होती है वो एक कठिन प्रणाली होती है, जिससे कि आसानी से किसी संविधान को परिवर्तित न किया जा सके। ऐसे संविधान को हम कठोर संविधान कहते हैं। जबकि लचीला संविधान उसे कहा जाता है जिसमें आसानी के साथ क्या है, परिवर्तन किया जा सके। भारतीय संविधान के संदर्भ में भारतीय संविधान को कठोर व लचीले पल का पन का समन्वय कहा जाता है, क्योंकि भारतीय संविधान में कुछ बिंदुओं को परिवर्तन करना बहुत आसान है, जबकि कुछ बिंदुओं को परिवर्तित करना बहुत कठिन है। जबकि अमेरिकी संविधान में संशोधन करना बहुत कठिन है और इसलिए आज तक अमेरिकी संविधान में मात्र तेरह से चौदह संशोधन 200 वर्षों के संवैधानिक इतिहास में हुए हैं। क्यों? क्योंकि अमेरिकी संविधान एक कठोर संविधान है और किसी भी प्रस्ताव को पास करने के लिए दो बटा तीन बहुमत की आवश्यकता संसद के दोनों सदनों में आप पड़ती है, इसलिए अमेरिकी संविधान क्या है, कठोर संविधान है। अब जो चौथी विशेषता है वो है, आप इनको पढ़ लेना कि दो बटा तीन ये अलग-अलग राष्ट्रों में अलग-अलग व्यवस्थाएं होती हैं, तो इस व्यवस्थाओं को आप पढ़ लीजिएगा कि दो बटा तीन के साथ साथ राज्यों की सहमति भी होती है। भारत के संदर्भ में मैं आपको बता दूं कि कठोर जो व्यवस्था है वो यह है कि दोनों सदनों के दो बटा तीन बहुमत से पास होना चाहिए और आधे से अधिक राज्यों का।
में तीन चौथाई राज्यों की आ, क्या है, समर्थन होना चाहिए, तभी वो बिल पास माना जाएगा। तीन चौथाई का अर्थ है सौ अगर स्टेट, पचास स्टेट है तो उसमें से कम से कम अड़तीस राज्यों का समर्थन होना चाहिए। अगर संसद उसे दो बटा तीन बहुमत से पास कर भी देती है संसद के दोनों सदन, तो कम से कम अड़तीस राज्यों के द्वारा वो पास होना चाहिए, उसका समर्थन होना चाहिए अड़तीस राज्यों का, तब जाकर कोई बिल, संविधान संशोधन बिल जो है वो पास हो सकता है। इसलिए कहा जाता है कि अमेरिकी संविधान कठोर संविधान है। जो पांचवी विशेषता है अमेरिकी संविधान की, वह है शक्ति पृथक्करण। हम बार बार बात कर रहे हैं शक्ति पृथक्करण की। शक्ति पृथक्करण का अर्थ होता है कि जो शासन के तीन अंग हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, इन तीनों का अपने आप में सर्वोच्च होना और अपने आप में किसी के नियंत्रण में न रहना, इसको कहते हैं शक्ति पृथक्करण। यानी कि व्यवस्थापिका स्वतंत्र होगी, कार्यपालिका भी स्वतंत्र होगी और न्यायपालिका भी स्वतंत्र होगी, कोई भी अंग किसी के अधीन रहकर काम नहीं करेगा, इसको कहते हैं शक्ति पृथक्करण। शक्ति पृथक्करण के साथ साथ अमेरिकी संविधान की एक और विशेषता है, वह है नियंत्रण व संतुलन, यानी कि एक अंग दूसरे अंग को क्या है, नियंत्रित करता है और उससे संतुलित भी होता है। तो अब शक्ति पृथक्करण का अर्थ होता है तीनों अपने आप में स्वतंत्र होना, जबकि नियंत्रण व संतुलन का अर्थ होता है कि एक दूसरे को नियंत्रित भी करना और एक दूसरे को से संतुलित भी होना, ताकि आपस में शासन के किसी भी अंग में टकराव की स्थिति ना आए। तो इसको आप समझ गए होंगे। जो अगली विशेषता है अमेरिकी संविधान की, वह है संघीय व्यवस्था। संघीय व्यवस्था का अर्थ होता है फेडरल सिस्टम, यानी कि संघीय व्यवस्था के ठीक विपरीत व्यवस्था होती है एकात्मक शासन व्यवस्था, या जिसे यूनिटरी सिस्टम कहा जाता है, जिसमें कि समस्त शक्तियां केंद्र के पास अस्तित्व में होती है। जबकि जो संघीय व्यवस्था होती है उसमें क्या है, केंद्र, राज्य और कुछ शक्तियां क्या है दोनों को भी दी जा सकती है, और कुछ अवशिष्ट शक्तियां, अवशिष्ट शक्तियां यानी कि जो विषय किसी के पास नहीं है वो कभी-कभी राज्य को दे दिए जाते हैं और किसी-किसी देश में केंद्र को दे दिए जाते हैं। भारत की भी ये संघीय व्यवस्था विशेषता है और यहाँ जो अवशिष्ट विषय होते हैं वो केंद्र के पास होते हैं।
जबकि अमेरिका में अवशिष्ट विषय राज्यों के पास होते हैं। तो अलग अलग राज्यों में अलग अलग व्यवस्थाएँ हो सकती है। संघीय व्यवस्था का अर्थ क्या है? आप सीधा सीधा समझिए कि समस्त शक्ति केंद्र के पास न होकर केंद्र अपनी शक्तियों का क्या है, बंटवारा कर देता है और राज्यों को भी कुछ शक्तियाँ दे देता है। यानी कि कुछ बिंदु ऐसे भी होते हैं जिन पर राज्यों को कानून बनाने का अधिकार होता है। उसके पश्चात अब ये कुछ विषय दिए गए हैं जिन पर कि केंद्र को शक्ति है। भारत जो अमेरिका का संविधान है उसके प्रथम अनुच्छेद की आठवीं धारा के अनुसार अट्ठारह विषय पर शक्ति क्या है, केंद्र को दी गई है। आप इन्हें पाउस करके पढ़ लीजिएगा कौन कौन से विषय हैं, अलग अलग देशों में अलग अलग विषय हो सकते हैं, तो आप इनको पढ़ लीजिएगा। इसलिए पढ़ लीजिएगा क्योंकि दो चार विषयों को कम से कम आप एग्जाम में लिख सकें। उसके पश्चात अब जो न्यायिक सर्वोच्चता का अर्थ होता है कि न्यायपालिका को सर्वोच्चता प्रदान करना। कोई भी राष्ट्र हो उसमें कई बार प्रश्न उठता है कि जनता सर्वोच्च है, व्यवस्थापिका सर्वोच्च है, कार्यपालिका सर्वोच्च सर्वोच्च है। कभी कभार हम बात कर रहे हैं शक्ति पृथक्करण की, कि जिससे शक्तियों का बंटवारा किया गया है कि ताकि कोई भी सर्वोच्च न बन सके। किंतु किसी भी राष्ट्र में न्यायपालिका को एक सर्वोच्च स्थान अवश्य दिया जाता है, क्योंकि न्यायपालिका ही संविधान की रक्षक होती है और संविधान की रक्षक होने के कारण न्यायपालिका को सर्वोच्च स्थान प्राप्त होता है, क्योंकि उसे ही अगर संविधान के किसी बिंदु पर कोई प्रश्न उठता है या कोई विवाद होता है तो न्यायपालिका ही उसका निर्णय करती है। इसलिए न्यायपालिका को सर्वोच्च स्थान किसी भी संविधान में प्राप्त होता है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और अमेरिकी संविधान के संदर्भ में भी न्यायपालिका को सर्वोच्च स्थान प्राप्त है। वो कैसे प्राप्त है आप देख लेते हैं। अमेरिकी संविधान में संघीय व्यवस्था की गई है और इसलिए सर्वोच्च न्यायालय को यह शक्ति प्रदान की गई है कि वह आवश्यकता पड़ने पर संविधान के प्रावधानों की व्याख्या कर सके तथा केंद्र व राज्यों के बीच संवैधानिक विवादों का निपटारा कर सके। यानी कि संघीय व्यवस्था होने के कारण शक्तियों का पृथक्करण किया गया है, सॉरी शक्तियों का पृथक्करण, शक्तियों को बांटा गया है केंद्र और राज्यों के मध्य। और अगर विवाद होता है किसी विषय पर तो न्यायपालिका ही उसका निर्णय करती है, इसलिए न्यायपालिका सर्वोच्च है। दूसरा, सर्वोच्च न्यायालय ने न्यायिक समीक्षा की शक्ति का आविष्कार किया है। वह कांग्रेस के किसी कानून।
अर्थ अमेरिका में संसद से है। अगर संसद कोई कानून बनाती है तो उस कानून को भी अवैधानिक घोषित कर सकती है और राष्ट्रपति कोई आदेश पारित करता है तो उसको भी अवैधानिक घोषित कर सकती है। न्यायपालिका के पास यह शक्ति होती है, इसलिए न्यायपालिका क्या है? सर्वोच्च है। और तीसरा, सर्वोच्च न्यायालय ने विधि की उचित प्रक्रिया का यंत्र विकसित कर लिया है, अतः वही मान्य है जो उसकी दृष्टि में विधि की उचित प्रक्रिया के अनुकूल है। यानी कि कानून की व्याख्या का अधिकार भी सर्वोच्च न्यायालय के पास है, इसलिए सर्वोच्च न्यायालय क्या है? जो है वो सर्वोच्च है, यानी कि उसको सर्वोच्चता प्रदान है, क्योंकि कानून की व्याख्या का अधिकार उसके पास है। तो प्यारे दोस्तों, प्यारे छात्रों, हमने आज अमेरिकी संविधान के को पढ़ा और जाना कि अमेरिकी संविधान की चार कौन-कौन से उद्देश्य हैं और अमेरिकी संविधान की क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो आप कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएँ कि आपको अमेरिकी संविधान की कौन सी विशेषता सबसे अच्छी लगी है, जो कि आप चाहते हैं कि विश्व के सभी संविधान में होनी चाहिए। आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।